अमेरिकी प्रेजिदेंशिल एलेक्शन्स में अब कुछी दिन बचे हैं उमीदवार और वोटर्स दोनों ही अपने अपनी तैयारियों में लगे हुए है वाइस प्रेजिदेंट कमला हैरिस और पूर्व राष्टपती अपने अपने दावों से वोटरों को रिजहाने में लगे है इसे बीच अमेरिकी राष्टपती के चुनाव में गांजे की एंट्री हो गई है और खास बात ये है कि दोनों ही उमीदवार इससे अमेरिका में लीगल करना चाते है आईए जान देते हैं कि एसा क्यूं है नमस्कार मेरा नामेरिये शर्मर आप देख रहे हैं TV9 Digital पांच नवंबर को अमेरिका में वोटिंग के बाद जो भी राष्टपती बनेगा वो स्वभाविक तोर पर व्यवस्था में कुछ ना कुछ बदलाव तो जरूर करेगा इन बदलावों में से एक ये भी हो सकता है कि अमेरिका में गांजा लीगल कर दिया जाए वास्तव में अमेरिका में पिछले 100 सालों से गांजे के इस्तमाल पर संगिय रूप से बैन लगा हुआ है सिर्फ मेडिकल उपियों के लिए इसकी अनुमती दी गई है जो भांग को वैद करने का सपोर्ट करता है खास बात ये रही है कि जिन राज्यों ने गांजे की बिकरी को वैद किया है वहां पूरे अमेरिका की तिरपन फीजदी आबादी रहती है इसके लावा अमेरिका में साथ ऐसे राजे हैं जिन्होंने कम मात्रा में गांजा रखने पर जेल की सजा हटा दी है कुल मिलाकर 38 अमेरिकी राजे और डिस्ट्रिक ओफ कोलंबिया में ऐसा कानून है जो गांजे के मेडिकल मेयोपियों की इजाज़त देते हैं सबसे हैं बात यही है कि पिछले साल गेलप के ओर से कराए गए सर्वे में अमेरिका के करीब 17 फीज़ी लोगों का कहना यही है कि इसे लीगल कर देना चाहिए साल 1979 में गांजा नीती तयार करते वक किये गए पोल के मुकाबले पिछले साल सबसे जादा लोगों ने इसे लीगल करने के लिए वोट किया है शायद यही कारण है कि इस बार चुनाव में दोनों ही उमीदवार गांजे को लीगल करने का मुद्दा उठा रहे हैं गांजे को जब वैद करने का मुद्दा उठता है तो अमेरिकी उपराश्पदी कमला हारिस का लग-लग रुख सामने आता है साल 2019 में उन्होंने सिनेट में एक बिल पेश किया था जिसमें संगिय रूप से गांजे के अपराधिकरन को खत्म करने की बात पही गई थी हाला कि हमेशा से गांजे को लेकर उनका व्यभार ऐसा नहीं था वाशिंग्टन पोस्ट के मुदाबिक जब वो सैन फ्रांसिसको डिस्ट्रिक की अटॉर्नी थी तब करीब 2000 लोगों को गांजे से जुड़े अपराधों को लेकर उनके दफ्तर से सजा मिली थी साल 2010 में जब वो कैलिफोर्निय की अटॉर्नी जनरल बनने की होड में शामिल थी तब उन्होंने इसके इस्तमाल को लीगल करने का विरोध भी किया था लेकिन अब जब वो राश्पती पद की दोड में शामिल है तो एक बार फिर उनका रुख बदला हुआ दिख रहा है उनका कहना है कि गांजा पीने पर किसी को भी जेल नहीं जाना चाहिए हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि बहुत से लोगों को आम तोर पर गांजा रखने पर जेल जाना पड़ रहा है जहां तक पूर्व राश्पती डुनाल ट्रम्प की बात की जाये तो इस मुद्धे पर उनका भी अलग लग रुख सामने आता रहा है और काफी सपश नहीं रहा है राश्पती के रूप में उन्होंने उम्रकैद की सजा पाए एक ड्रग डीलर को भी माफ कर दिया था पिर 2023 में उन्होंने ये कहा था कि सभी ड्रग डीलर्स को मौत की सजा दी जानी चाहिए अब हाली में उन्होंने ये क्लियर रूप से कहा है कि फ्लॉरिडा बैलेट इनिशेटिव में वो गांजे को वैद करने के लिए वोटिंग करेंगे ऐसे में देखना ये हम होगा कि 5 नवंबर को वोटिंग के बाद जो भी राष्ट्पती चुना जाएगा उसका गांजे पर क्या रुख होगा बहराल आपका इस वीडियो पर क्या कुछ कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं बागी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ टीविनाइट डिजिटल पर